डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Dular में। तो बच्चों, यहाँ पे हमारे पास है चैप्टर टेन हमारे सात दिन, इस चैप्टर का नाम है और ये क्लास टू का हिंदी बुक है। हमारे सात दिनों के बारे में यहाँ पे जानकारी दी हुई है। इसके अलावा इस चैप्टर में महीनों के नाम की जानकारी भी दी हुई है, इसीलिए यह चैप्टर पढ़ना काफ़ी आवश्यक हो जाता है। यहाँ पे स्टूडेंट और टीचर में बातचीत होता है। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आचार्य जो है वो स्टूडेंट से बातें कर रहा है और क्या पूछ रहा है, विनोद कल इस कविता को सुनूंगा, धरतीमाता नामक कविता को याद करके आना। तो धरतीमाता नामक कविता जो है वो फर्स्ट में ही दिया हुआ है। तो विनोद क्या बोल रहा है, कल तो रविवार है, आचार्य जी छुट्टी है। तो विनोद बोल रहा है कि कल तो रविवार है और कल छुट्टी है। आचार्य, मैं तो भूल गया था, यह रविवार घूम फिर कर सातवें दिन आ जाता है। इस तरह से आचार्य बोल रहे हैं। विनोद क्या बोल रहा है, हम लोग रविवार को याद कर लेंगे, शब्दों के अर्थ भी रट लेंगे। तो रविवार को, रविवार के दिन में मतलब हम लोग याद कर लेंगे और इसके शब्दार्थ जो दिए हुए हैं उसको भी रट लेंगे। आचार्य, एक कथा कहानी भी अपने मन से याद कर लेना, अपने कपड़ों की सफाई तो होगी ही। मतलब रविवार का दिन है तो उस दिन जो है एक कहानी भी याद कर लेना और अपने कपड़े वगैरह जो है उसकी सफाई तो करनी ही है। रविवार को सारे बच्चे अपने जो ड्रेस होता है उसको साफ़ कर लिया करता है। विनोद, फिर विनोद क्या बोल रहा है, हम लोग रविवार को अपने कपड़े कपड़ों और जूतों की सफाई कर लेते हैं। घर के पिछवाड़े लगाए फूल पौधों की सेवा भी होती है। माँ और पिताजी से एक एक कहानी सुनते हैं। इस तरह से विनोद बतला रहा है कि रविवार के दिन इतने सारे कार्य होते हैं। आगे क्या है, आचार्य जी बोल रहे हैं बहुत अच्छे, रविवार को यह सब होना है, बाकी छः दिन विद्यालय आना है। ये छः दिन कौन कौन है? तो रवि विनोद बोल रहा है सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार। इस तरह से छः दिन के नाम बतला देता है रविवार को छोड़कर। आचार्य, रविवार के बाद कौन दिन आता है? तो विनोद बतलाता है सोमवार आता है गुरुजी। आचार्य, एकदम ठीक। सात दिनों का समूह क्या कहलाता है? मनोज। तो मनोज से यहाँ पूछा जा रहा है कि सात दिनों के समूह है उसको एक साथ हम क्या कहते हैं? तो मनोज यहाँ पे कह रहा है सात दिनों का समूह सप्ताह कहलाता है, इसे हफ्ता भी कहते हैं। तो सप्ताह जो शुद्ध भाषा में हो गया और इसे हफ्ता भी लोग कहते हैं। आचार्य, दो सप्ताह यानी पंद्रह दिन मिलकर क्या बनते हैं? दो सप्ताह में फोर्टीन डेज, चौदह दिन होते हैं, लेकिन फिर भी एक दिन गिना जाता है। तो दो सप्ताह यानी पंद्रह दिन में क्या बनते हैं? तो मनोज क्या कह रहा है, पंद्रह दिनों का पक्ष होता है। दो पक्ष होते हैं, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। ये हिंदी की जानकारी है, तो जिन्हें हिंदी की अच्छी जानकारी है वो कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष के बारे में उसे पता रहता है, अन्यथा जो जनवरी फरवरी ही सिर्फ जानते हैं उन्हें पता नहीं रहता है। तो उसे इस चैप्टर में जान लेना चाहिए कि कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष होते हैं पंद्रह पंद्रह दिनों का। आचार्य, दोनों पक्षों में क्या अंतर है? तो दोनों पक्ष अलग अलग किस प्रकार से हैं? तो मनोज बतला रहा है कृष्ण पक्ष में चांद धीरे धीरे घटता जाता है, अंधेरा बढ़ता जाता है। शुक्ल पक्ष में चांद बढ़ता जाता है, उजाला फैलता जाता है। कृष्ण पक्ष को लोग अंधेरी रात कहते हैं क्योंकि उसका उसमें चांद जो है धीरे धीरे घटते जाता है और अंधेरा होते जाता है। शुक्ल पक्ष जो होता है उसको उजाला वाला रात कहते हैं क्योंकि उसमें जो है रात में सूरज चांद जो है दिखाई देता है ज़्यादा और लाइट देता है।
आचार्य जी कह रहे हैं मास या माह कितने दिनों या कितने पक्षों का होता है। मास उसे कहा जाता है या माह भी वही हुआ, मंथ जिसे कहते हैं इंग्लिश में। मनोज, 30 या 31 दिनों का मास होता है। मास में दो पक्ष होते हैं, 30 या 31 दिनों का मास होता है और 30 या 31 डेज का। तो इसमें दो पक्ष होते हैं, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। आचार्य, भारतीय गणना के अनुसार एक माह किस दिन पूरा होता है? तो मनोज क्या बतला रहा है, जिस दिन पूर्ण चंद्र दिखाई पड़ता है उस दिन एक माह पूरा होता है, उस दिन को पूर्णमासी या पूर्णिमा कहते हैं। तो सामान्य भाषा में गांव के लोग पूर्णमासी उसको कहते हैं, उसे शुद्ध तरीके से हम पूर्णिमा कहेंगे। आचार्य, आचार्य जी अब कह रहे हैं बिल्कुल ठीक रमेश, तुम बताओ कि अंग्रेजी माह के पूरा होने पर भी ऐसा ही होता है। तो अब आचार्य जी रमेश से पूछ रहे हैं कि अंग्रेजी माह के पूरा होने पर भी ऐसा ही होता है, होता है या नहीं होता है? तो रमेश क्या बतला रहा है, जी नहीं, 30 या 31 दिनों पर माह पूरा हो जाता है, पूरे चांद का दिखना जरूरी नहीं है। तो हमारे मतलब हिंदी में चांद के अनुसार जो है मास चलता है, लेकिन अंग्रेजी में ऐसा नहीं होता है। वह 30 दिनों की गिनती, 30 या 31 दिनों की गिनती पर चलता है, चांद का पूरा होना ना होना उससे कोई मतलब नहीं होता है। आचार्य, एक वर्ष कितने मासों का होता है, मतलब एक एक वर्ष में कितने महीने होते हैं? रमेश बतला रहा है 12 महीने का एक वर्ष होता है। आगे पढ़ते हैं। आचार्य जी कह रहे हैं हिंदी का वर्ष किस महीने से और अंग्रेजी का किस माह से आरंभ होता है, मतलब हिंदी का महीना कहाँ से स्टार्ट होता है और अंग्रेजी का महीना, अंग्रेजी का माह कहाँ से आरंभ होता है। तो रमेश बतला रहा है हिंदी का वर्ष चैत्र मास से आरंभ होता है। तो हिंदी का वर्ष ज़्यादातर लोग नहीं जानते हैं, लेकिन यहाँ पे दिया हुआ है क्योंकि हिंदी का हम लोग गणना नहीं करते हैं। अंग्रेजी का वर्ष जनवरी से। आचार्य जी कह रहे हैं हिंदी के मासों के नाम बता दें, तो हिंदी में मास जो होते हैं, महीना जो होता है उसका नाम किस तरह से है? तो रमेश बतला रहा है चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, आश्विन, कार्तिक, अग्रहायण, पौष, माघ और फाल्गुन। इस तरह से शुद्ध हिंदी में यहाँ पे बतलाया गया है। आचार्य, इनके सरल रूप क्या है, मतलब सामान्य भाषा में लोग इसको किस तरह से कहते हैं। तो रमेश बतला रहा है चैत, बैसाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादो, आश्विन, कार्तिक, अगहन, पूस और माघ और फागुन। इस तरह से सामान्य भाषा में लोग इसे कहते हैं। आचार्य, अंग्रेजी महीनों के नाम बता सकते हो? रमेश, जी हाँ, वे हैं जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। तो सामान्यतः हम जनवरी फरवरी का ज़्यादा उपयोग करते हैं, इसीलिए हम इसे जानते हैं। और चैत, बैसाख, जेठ, जेठ, आषाढ़, सावन, ये हिंदी नाम जो है हम कम यूज करते हैं, इसीलिए ज़्यादातर बच्चे नहीं जानते इसको। तो आचार्य जी क्या बोलते हैं, बहुत अच्छे, मेरे बच्चे अच्छे हैं। तो यहाँ पे पूरी जानकारी मिल जाती है बच्चों के द्वारा, तो इसलिए बच्चों को तारीफ़ करते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आगे देखते हैं क्या है।
अभ्यास में यहाँ पे जैसे कि दिया हुआ है रेफ का उपयोग हुआ यहाँ पे, आधारा जो है इस तरह से नीचे वाला उसको रेफ कहा जाता है। तो इस तरह का शब्द जो आया हुआ है और ऊपर में भी रा जो दिया होता है उसको भी रेफ कहा जाता है। इस तरह का शब्द यहाँ पे जो आया हुआ है चैप्टर में उसको लिखकर दिखाया गया है। यहाँ पे संयुक्त वर्ण मतलब जो शब्द आए हुए हैं उसे दिखाया गया है और तत्सम तद्भव ये सब शब्द जो आए हुए हैं इस चैप्टर में उसे लिखकर दिखाया गया है। आचार्य विनोद कविता ये सब तत्सम संस्कृत भाषा के शब्द हैं, तद्भव संस्कृत से ही बने हुए हैं। सोमवार जैसे सोमवार कहते हैं, मंगल मंगर भी कहते हैं, मास माह कहते हैं। विदेशज है यहाँ पे हफ्ता साल विदेशी शब्द है ये। वाक्य बनावे, इन शब्दों से वाक्य बनाने के लिए कहा गया है। और क्वेश्चन नंबर फाइव निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर दें। तो इसमें छः सात क्वेश्चन है जो इस चैप्टर के मुख्य क्वेश्चन है। और क्वेश्चन नंबर सिक्स में खाली जगहों को भरने के लिए कहा गया है। सोमवार के बाद, सोमवार के बाद क्या होगा, मंगलवार आता है। इस तरह से ये भर जाएंगे। और सेवन नंबर में वर्ष प्रतिपदा के संबंध में अपने आचार्य जी से जानकारी लीजिए। तो इसकी चर्चा आप क्लास में कर सकते हैं और आचार्य जी से इसकी जानकारी ले सकते हैं। तो आइए मैं आप लोगों को इसके जितने भी क्वेश्चन हैं उसका मैं solution दे देता हूँ।
ये है चैप्टर टेन का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर में वाक्य बनाने के लिए कहा गया है, कविता, कविता याद करके सुनाओ। छुट्टी, रविवार को छुट्टी रहती है। कहानी, कहानी बहुत मज़ेदार थी। अंधेरा, अंधेरा दूर करो। उजाला, सूरज निकलते ही उजाला हो जाता है। सप्ताह, सप्ताह में सात दिन होते हैं। वर्ष, वर्ष में बारह महीने होते हैं। आरंभ, चैत्र मास से वर्ष आरंभ होता है। सरल, लोगों को सरल नाम याद रहता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, जहाँ पे इस चैप्टर के मुख्य क्वेश्चंस दिए हुए हैं। सप्ताह कितने दिनों का होता है? सप्ताह सात दिनों का होता है। दिनों के नाम लिखें। दिनों के नाम हैं रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार। पक्ष कितने दिनों का होता है? पक्ष पंद्रह दिनों का होता है। कितने पक्ष होते हैं? उनके नाम लिखो। दो पक्ष होते हैं, उनके नाम हैं कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष। वर्ष में कितने माह होते हैं? वर्ष में बारह माह होते हैं। हिंदी मासों के नाम लिखें। हिंदी मासों के नाम हैं चैत, वैशाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादो, आश्विन, कार्तिक, अगहन, पूस, माघ और फागुन। अंग्रेजी मासों के नाम लिखें। अंग्रेजी मासों के नाम हैं जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जहाँ पे खाली स्थानों को भरने के लिए कहा गया है, तो यहाँ पे डायरेक्ट आपको यहाँ पे आंसर दे दिया गया है, आप इसको देखकर खाली जगह पे भर सकते हैं। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे।